गुड मॉर्निंग एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? I hope all are very good. Today is seventeenth of March 2022 और डे है थर्सडे। तो सबसे पहले तो आज जो वो होली है, तो आप सभी को जो वो होली की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। Happy Holi to all of you. तो देखिए कितनी अच्छी जो वो एक लाइन लिखी है यहाँ पे, आ, निकलो गलियों में बना कर टोली, भिगा दो आज हर एक की झोली, कोई मुस्कुरा दे तो उसे गले लगा लो, वरना निकल लो लगा के रंग कह के happy Holi. तो आज हम डिस्कस करेंगे आ, सावरा कुड्डू हाइड्रो प्रोजेक्ट के बारे में। देखिए अभी हाल ही में आ, कुछ टाइम पहले जो वो आ, जो हमारे देश के प्राइम मिनिस्टर हैं नरेंद्र मोदी, वो जो वो हिमाचल आए थे, तो कई सारे हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट जो वो उन्होंने ओपन किए। तो सबकी बात करेंगे। आ, पहले जो वो डिस्कस करते हैं क्या क्वेश्चन है। यहाँ पे लिखा है 111 megawatt Sawra Kuddu hydro power project is being constructed on which river. तो ये पूछ रहा है कि किस रिवर पर जो वो आ, बन रहा है। ठीक है, एक सौ ग्यारह मेगावाट का जो वो हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट है, आ, तो ये बन रहा है शिमला में। ये बन रहा है कहाँ पे? आ, शिमला में बन रहा है। तो शिमला में जो वो कौन कौन सी नदी है वो आपको पता होना चाहिए। तो ये बन रहा है पब्बर रिवर पर। किस रिवर पर बन रहा है? पब्बर रिवर पर जो है बन रहा है। अगर हम पब्बर नदी की बात करें तो पब्बर नदी जो वो ये निकलती है चंद्रनाहन झील में। आपको एक क्वेश्चन भी पूछा जाता है कि चंद्र नाहन झील जो वो कहाँ पे है। देखिए चंद्रताल और सूरजताल जो वो हमारे Himachal प्रदेश के एक सबसे बड़ा डिस्ट्रिक्ट है, सबसे बड़ा जिला है जो कि लाहौल स्पीति है, उसमें जो वो चंद्रताल और सूरजताल दोनों नदियाँ जो वो बहती है, मतलब कि झीलें हैं, सॉरी, ठीक है, चंद्रताल और सूरजताल झीलें। अगर हम बात करें चंद्रनाहन झील की, वो जो वो हमारे शिमला में है। तो यहाँ से ही पब्बर नदी जो वो निकलती है। इसको, इस स्थान को जहाँ से, जहाँ पर ये चंद्रनाहन झील है, इस स्थान को जो वो चार माई ताल भी बोलते हैं। तो इसको भी आप याद रखेंगे, चार माई ताल भी जो वो इसको कहा जाता है। अगर हम बात करें कि जो पब्बर नदी है ये जो वो किसकी जो वो ट्रिब्यूटरी है, मतलब कि किसकी जो वो एक सहायक नदी है, तो आपने जो वो सुना होगा पब्बर टॉन्स नदी हो गई, तो ये जो वो यमुना की जो वो ट्रिब्यूटरी है। तो यमुना नदी जो वो Himachal प्रदेश में बहने वाली सबसे छोटी नदी भी है, इसको भी आप याद रखिए। अगर बात करें सबसे बड़ी नदी की, तो सबसे बड़ी नदी जो वो सबसे लंबी जो वो सतलुज है। अगर हम मंडी की बात करें तो मंडी में जो वो कुल्लू से जो ब्यास नदी आती है जो कि हमीरपुर में जाती है। अगर हम बात करें नेक्स्ट hydro powerproject की, जो कि ब्यास नदी पर बना हुआ है और वो बना है आ, मतलब कि बन रहा है अभी जो वो इसका जो वो मतलब कि ओपन कर दिए हैं, लॉन्च जो वो ये हो चुके हैं। तो 66 मेगावाट का जो वो एक धौला सिद्ध hydro powerproject है जो कि ब्यास नदी पर बना है और ये हमीरपुर डिस्ट्रिक्ट में बना है। इसको आप वेरी इंपॉर्टेंट है याद रखिए, क्योंकि ये हमीरपुर का पहला जो वो इलेक्ट्रिक hydro powerproject है। ठीक है, क्या नाम है इसका? Dhaula Siddh hydro powerproject Beas नदी पर बन रहा है और ये पहला जो वो हमीरपुर में है। अगर हम हमीरपुर की बात करें तो हमीरपुर कॉन्स्टिट्यूंसी से जो वो अनुराग ठाकुर है, अनुराग ठाकुर क्या है, लोकसभा के मेंबर है पार्लियामेंट के। आ, तो ये हमारे जो वो ये भी आप याद रखिए, ये हमारे जो वो इंफॉर्मेशन ब्रॉडकास्टिंग और स्पोर्ट्स एंड यूथ अफेयर के जो वो मिनिस्टर हैं। अगर मैं हिंदी में बोलूँ तो भारत के जो वो संचार एवं सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय जो वो इनके पास है, खेल और युवा मामलों के मंत्री भी ये हैं। और अगर हम पार्टी की बात करें तो बीजेपी पार्टी से जो इनका संबंध है। अगर हम बात करें इनकी और थोड़ी सी तो ये जो वो Himachal प्रदेश के पहले सॉरी पहले नहीं मतलब कि पिछले जो भी रहे, ठीक है, जयराम ठाकुर हैं अभी हाल ही में जो भी हमारे मुख्यमंत्री हैं जो कि मंडी से हैं, तो उनसे पहले जो भी थे मुख्यमंत्री प्रेम कुमार धूमल जो कि हमीरपुर से थे, तो उनके जो ये बेटे हैं। इनकी एज की अगर हम बात करें अनुराग ठाकुर की, तो इनकी एज जो मेरे ख्याल से 47 या 48 के आसपास जो वो हो गई होगी, ठीक है। अगर हम इनकी पत्नी की भी बात करें तो इनकी पत्नी का नाम जो वो शेफाली ठाकुर है। शेफाली ठाकुर है। इनका शादी जो वो इनकी शादी जो वो शायद 2002 में हो गई थी। इनके बच्चे भी हैं, इनके बच्चों के नाम भी आप याद रखते हैं, उदयवीर ठाकुर और जय आदित्य ठाकुर। और उनकी माता मतलब कि प्रेम कुमार धूमल की जो पत्नी है उनका नाम जो वो शीला देवी है। इसको भी आप ऐसे ही याद रख सकते हैं। अगर हम बात करें नेक्स्ट hydro powerproject की जो अभी जो वो ओपन किया गया है तो वो है 40 मेगावाट का, ठीक है, 40 मेगावाट का, जो कि रेणुका जी डैम प्रोजेक्ट जो वो जिसको बोला जाता है। तो ये जो वो कहाँ पे बना है, रेणुका, जहाँ पे रेणुका मेला भी लगता है, ठीक है, रेणुका झील भी है, जो कि Himachal प्रदेश की सबसे बड़ी जो वो प्राकृतिक है, नेचुरल झील है। तो इसको भी आप याद रखिए, सिरमौर रेणुका झील भी है, सिरमौर में बन रहा है, ठीक है, याद रखिए सिरमौर में है। तो सिरमौर में जो वो किस नदी पर बन रहा है ये आपको याद रखना है। तो ये जो वो गिरी रिवर पर बन रहा है, किस रिवर पर, गिरी रिवर पर बन रहा है, वेरी इंपॉर्टेंट है गिरी रिवर। और ये जो गिरी रिवर है, मैंने पहले भी बात की, पब्बर, टॉन्स, ये जो गिरी है, ये तीनों नदियाँ जो वो यमुना रिवर की ट्रिब्यूटरी है। और यमुना की अगर हम बात करें तो यमुना रिवर जो वो जा कर के गंगा में मिल जाती है, आ, तो इसलिए जो वो यमुना रिवर जो वो किसकी ट्रिब्यूटरी होगी, गंगा की होगी। और ये भी याद रखिए कि गंगा की जो वो सबसे बड़ी ट्रिब्यूटरी जो वो यमुना रिवर ही है, ठीक है। तो जो रेणुका जी hydro powerproject है जो वो सिरमौर में बन रहा है। अगर हम नेक्स्ट बात करें, एक और बच गया है Luhri, yes, Luhri hydro powerproject, Luhri hydro powerproject. तो ये जो वो two thousand, sorry two thousand नहीं, टू हंड्रेड टेन जो वो मेगावाट जो वो इसकी पावर होगी, इसकी क्षमता होगी। ये जो वो सतलुज रिवर पर बन रहा है, ठीक है, सतलुज रिवर पर बन रहा है, इसको भी आप याद रखिए, वेरी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अगर हम नेक्स्ट बात करें Himachal प्रदेश की, तो Himachal प्रदेश में, अच्छा इससे पहले आ, इस क्वेश्चन का जो आंसर है वो मैं आपको बता देता हूँ। इस क्वेश्चन का आंसर है पब्बर नदी, ठीक है। तो पब्बर नदी बना है शिमला में। आ, तो अगर हम Himachal प्रदेश की बात करें तो Himachal प्रदेश में जो वो बारह डिस्ट्रिक्ट है, बारह डिस्ट्रिक्ट में जो वो सबसे बड़ा, अगर एरिया वाइज देखें तो लाहौल स्पीति जो वो सबसे बड़ा एरिया वाइज है। अगर हम सबसे छोटा देखें, एरिया वाइज बात कर रहा हूँ अभी, एरिया वाइज जो वो हमीरपुर में। हमीरपुर भी खास बात यह है कि हमीरपुर का जो जनसंख्या घनत्व है वो जो वो सबसे ज़्यादा है, शायद वन टू थ्री जो वो एक एवरेज जो वो पूरे हिमाचल प्रदेश का है, मतलब कि वन टू थ्री लोग जो वो एक वर्ग किलोमीटर एरिया में रह रहे हैं, ठीक है। तो इसको भी आप याद रखिए। सबसे ज़्यादा जनसंख्या घनत्व जो वो हमीरपुर में है, सबसे कम जो वो लाहौल स्पीति में है, जनसंख्या घनत्व की बात कर रहा हूँ। अगर हम बात करें साक्षरता दर लिटरेसी रेट, वो भी हमीरपुर में ही सबसे ज़्यादा है, ठीक है। तो इसको भी आप याद रखिए। अगर हम बात करें जनसंख्या जो वो कहाँ पे सबसे ज़्यादा है, तो जनसंख्या जो वो हमारे कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट में जो वो सबसे ज़्यादा है। अगर हम सबसे कम की बात करें तो ऑफकोर्स सबसे कम जो वो हमारे लाहौल स्पीति में ही है। लाहौल स्पीति एरिया वाइज तो सबसे बड़ा है, लेकिन वहाँ पे पॉपुलेशन कम है, ठीक है। तो इसको आप याद रखिए। अगर हम बात करें थोड़ा सा नदियों की, तो सबसे बड़ी प्राकृतिक झील जो मैंने आपको बता दी, हिमाचल की सबसे बड़ी प्राकृतिक नेचुरल जो कि रेणुका झील है, जो कि सिरमौर में है। अगर हम बात करें सबसे बड़ी कृत्रिम जो मानव निर्मित है, तो वो जो वो कहाँ पे है, बिलासपुर में है। बिलासपुर में जो वो गोविंद सागर झील को आप याद रखिए, गोविंद सागर झील। अगर हम बात करें सबसे छोटी की, अगर हम बात करें सबसे छोटी नेचुरल लेक की, ठीक है, सबसे छोटी नेचुरल लेक तो जो वो हमारे मंडी में पराशर झील जो सबसे छोटी नेचुरल लेक है पूरे हिमाचल प्रदेश की। अगर हम बात करें सबसे छोटी मानव निर्मित की, मैन मेड की, तो वो जो वो पंडोह झील है, पंडोह डैम जो बना हुआ है, ठीक है, पंडोह झील बन गई है, तो पंडोह झील इसको बोलेंगे। पंडोह झील जो वो सबसे छोटी मानव निर्मित है और सबसे छोटी जो वो man made, sorry man made नहीं, नेचुरल जो वो कौन सी है, पराशर है। तो इनको भी आप याद रखिए। और अगर हम बात करें जैसे चिनाब नदी की अभी हमने बात की, तो चिनाब नदी का जो वैदिक नाम है, इसको भी आप याद रखते हैं। वैदिक नाम जो वो मतलब कि वैदिक पुराने समय में इसको क्या कहा जाता था, अस्किनी जो वो इसको कहा जाता था, अस्किनी इसको कहा जाता था, या इसका एक और नाम भी है इसकमती भी इसको कहा जाता था, इसकमती, ठीक है। तो अस्किनी जो आपने यहाँ पे याद रखना है। अगर हम बात करें चंद्रा, देखिए फर्स्ट ऑप्शन है यहाँ पे चंद्रा रिवर, तो आपको पता होगा कि हमारे हिमाचल में जो वो जल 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 घनत्व के हिसाब से जो वो आ, सबसे बड़ी नदी जो वो कौन सी है, चंद्रभागा नदी है, ठीक है। चंद्रभागा या इसको जो वो चिनाब नदी भी बोलते हैं, चिनाब नदी भी इसको बोलते हैं, तो एक ही है, ठीक है। चंद्रभागा नाम इसलिए पड़ा क्योंकि चंद्रा और भागा दो, दो नदियों से, एक तो यहाँ पे ऑप्शन है चंद्रा रिवर, तो चंद्रा रिवर और भागा रिवर जो वो आपस में जो वो मिलती है, ठीक है, चंद्रा और भागा आपस में मिलती है, तांडी नामक स्थान पर मिलती है। तो तांडी नामक स्थान पर ये जो चंद्रा और भागा नदी जो नदी है जो वो, इसके बारे में थोड़ा सा बता दूं। देखिए बारालाचा दर्रे के आसपास से ही निकलती है, ठीक है, मतलब कि जब बर्फ ऊपर से पिघलेगा तो नदियाँ बनेगी, तो बारालाचा दर्रे के उत्तर से, याद रखिए उत्तर से जो वो भागा नदी निकलती है, और अगर हम बात करें दक्षिण से, तो दक्षिण की साइड से जो वो चंद्रा नदी निकलती है, और आगे जो वो स्पीति, ये लाहौल स्पीति में ही बात कर रहा हूँ मैं, लाहौल स्पीति में ये बहती है, ठीक है। लाहौल स्पीति से निकल रही है मतलब, तो लाहौल स्पीति में जो वो एक तांडी नामक का एक गाँव है, वहाँ पे जो वापस में मिलती है, फिर उसके नाम, उसके बाद जो वो इसका नाम पड़ जाता है चंद्रभागा या चिनाब नदी, ठीक है, जिसका वैदिक नाम जो वो मैंने आपको बता दिया अस्किनी या इस्कमती। ये जो वो दो अगर हम कंट्रीज़ की बात करें, दो कंट्री में जो वो बहती है, भारत और पाकिस्तान, ठीक है, भारत और पाकिस्तान। और एक और इम्पोर्टेंट बात जो वो आप याद रखिए कि ये जो चंद्रभागा रिवर है, ठीक है, जो चिनाब नदी है, सिंधु घाटी की सहायक नदी है, मतलब सॉरी सिंधु घाटी नहीं, सिंधु नदी की, मतलब ये सिंधु नदी में जो वो मिल जाती है, चंद्रभागा नदी सिंधु नदी में आ, मिल जाती है। <clears throat> तो ये हो गया चंद्रा रिवर के बारे में। पब्बर रिवर के बारे में आपको बता दिया, पब्बर नदी जो वो चंद्रनाहन झील से निकलती है, कहाँ पे है, आ, ये जो वो हमारे शिमला में है। इस पर ही जो वो ये hydro power project Sawra Kuddu hydro power project जो बन रहा है, इसकी मेगावाट जो क्षमता है वो जो आप याद रखिए वन वन वन, ठीक है, याद रखने में ईजी है, ट्रिपल वन। नेक्स्ट बात करते हैं स्पीति रिवर की। तो स्पीति नाम से पता चल रहा है, पता चल रहा है कि ये जो वो कहाँ पे होगी, लाहौल स्पीति में होगी। जो अभी हमने बात की लाहौल स्पीति जो हमारा एरिया वाइज जो वो सबसे बड़ा डिस्ट्रिक्ट है, सबसे बड़ा जिला है। अगर हम बात करें स्पीति नदी का अर्थ की, तो ये भी कई बार जो पूछा जाता है, स्पीति नदी का, सॉरी स्पीति नदी नहीं, स्पीति का ही सिर्फ, तो स्पीति का जो अर्थ है वो जो वो मध्य भूमि, ठीक है, मध्य भूमि बताया जाता है। तो मध्य भूमि इसको भी आप याद रखिए, मध्य भूमि। अगर हम बात करें नेक्स्ट पार्वती रिवर की, तो जो पार्वती नदी है ना, ये वेरी इंपॉर्टेंट है। एक तो मध्य प्रदेश में भी है शायद पार्वती नदी, एक अभी हम हिमाचल प्रदेश की बात करें तो पार्वती नदी जो वो हिमाचल प्रदेश में भी है, जो कि ब्यास नदी, ब्यास नदी की जो वो ब्यास नदी कहाँ से निकलती है, ब्यास नदी जो वो रोहतांग दर्रे के आसपास से जो वो ये निकलती है, ठीक है। फिर जो कुल्लू मंडी, फिर हमीरपुर में, हमीरपुर में जो वो जिसकी अभी हमने बात की कि धौला सिद्ध hydro powerproject जो हमीरपुर का पहला है, वो ब्यास नदी पर ही बना है, जो 66 मेगावाट की अभी हमने बात की। तो ये जो ब्यास नदी है इसकी एक ट्रिब्यूटरी है, ठीक है, कौन है, पार्वती रिवर। आप कभी जो वो मणिकर्ण गए होंगे तो मणिकर्ण के साथ साथ में जो वो एक नदी बहती हुई जाती है मणिकर्ण में, ठीक है, तो वो जो वो ब्यास नदी, सॉरी ब्यास नहीं, वो जो वो कौन सी नदी है, पार्वती नदी है। और ये पार्वती नदी जो वो आगे जा कर के ब्यास नदी में मिलती है। अगर पूछे कहाँ पे मिलती है तो भुंतर, भुंतर में जो वो, भुंतर में जो ये ब्यास नदी में मिल जाती है, ठीक है। तो इसको भी आप याद रखिए, मतलब कि पार्वती नदी ब्यास नदी की एक सहायक नदी होगी, ट्रिब्यूटरी होगी, ठीक है। तो अगर बात करें भुंतर में जो एक हवाई अड्डा भी है, इसको भी आप याद रखिए। तो हमारे क्वेश्चन का जो आंसर था वो हो जाएगा पब्बर रिवर। तो आ, कुछ और नेक्स्ट भी हम बात करेंगे ऐसे ही क्वेश्चन के साथ, तब तक जो वो आ, ओके, थैंक यू।